आलू की फसल लगाने वाले किसानों के चेहरे समय खिल चुके हैं किसानों को आलू की फसल के अच्छे दाम भी मिल रहे हैं तिन साल पहले आलू घाटे का सोदा बना हुआ था लेकिन इस पार किसानों को काफी अच्छा मुनाफा मिला तो प्रती एकड़ 150 क्यूंटल उत्पादन भी हुआ जिसके हिसाब से अब इस समय तेरा सो रुपे प्रती क्यूंटल के हिसाब से आलू बिक रहा है पलपल पतेवाद से राजेश भांबू की विशे स्पोर्ट पिछले वरस तक किसानों के लिए घाटे का सोदा साबित होने वाले आलू इस वरस किसानों के लिए वर्दान बन चुका है आलू की श्यांदार फसल और बाजार में मिल रहे अच्छे दाम आलू उत्पादक किसानों के चेहरे पर खुशी लिए हुए है इलाके के आलू उत्पादक किसानों का कहना है कि पिछले वरस तक जहां आलू की फसल अच्छी थी मगर बाजार में दाम नहीं मिल रहे थे जिस कारण उन्हें भारी घाटा भी उठाना पड़ा मगर इस वरस वसल की बंपर पैदावार होने के साथ साथ दाम भी अच्छे मिल रहे है उन्हों बताया कि एक एकर से करीब उन्हें डेर्ड सो से दो सो क्योंटल तक आलू मिल रहा है और बाजार में आलू का भाव बारा रूपे से 14 रूपे प्रती किलोग्राम बिक रहा है इससे उन्हें अच्छा का सा मुनाफ़ा भी मिल रहा है वहीं किसानों ने बताया कि अगर उन्हें इस परकार से दाम मिलता रहा तो इलाके में और भी किसान आलू की फसल प्रती आकरशित होंगे और भी ज्यादा पैद रहे हैं अब देखें पलपल की विशेश रूपो बढ़ी है पिछली बार से बहुत ही ज्यादा पिछली बार तीन सो गत्ते निक्रेत और प्रक्यार चार सो गत्ति उमना प्रेटी ये पंद्रावीस रुपी है पिछली बार तो दसे रुपे गर रहा है अब क्योंगार बह बहुत बढ़ी अध्षा रेट में लिए आलू की तरही है राएगर शका घूरा में जफा hall रहा है इसमें की पिछली बार थोड़ा रेट कम था इस बार अच्छा है और यह फसल भी अच्छी है और एक कंड ऊखु है कि एक हाट में 300 बैक निकलाता है, 300 बैक के गरीब एवरेज आरी है, एल्ड अच्छी है, तो रेट बगएर है भी काफी अच्छा है, पिछले साल से काफी बैतर है, कितने एकड में आपने यालू केती कि, 40 एकड में,